हेलो फ्रेंट्स स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल गोल टू सक्सस में फ्रेंट्स अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को जरू सब्सक्राइब कर लें चैनल का नाम है गोल्टू सक्सस एंड इस वीडियो को जितना हो सके जाद से जादा लोगों के साथ शेयर भी जरू करिए तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो फर्स्ट कोश्चन है या किसने कहा है कि सम्हू से हमारा तात पर व्यक्तियों की किसी भी ऐसे संद्रह से है जो एक दूसरे के साथ समाजिक सम्मंद रखते हैं ठीक है तो इस तरीके से सम्हू को परिभाशित करने वाले मैके व समाजिक मूले समाजिक मानक के हैं समाजिक मूले गतिशील होते हैं समाजिक मूले समाजिक कल्यार एवं आवशक्ताओं के लिए महतपूर समझे जाते हैं समाजिक अवशक्ताओं के लिए या फिर ऑप्शन डी कह रहा है उपयोक्त सभी यानि कि ऑप्शन जो स्टार्टिं कि तीन हैं, ये तीनों ही सही हैं, तो सही बताना है, तो यहाँ पर option D हो जाएगा, ये सभी हो जाएगे, यानि कि समाजिक जो मुले हैं, वे समाजिक मानक के हैं, ये गतिशील होते हैं, समाजिक कल्या और समाजिक अब शक्ताओं के लिए महत्पूर है ये ठीक है तो ये तीनों ही सही हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसो ऑप्शन डी हो जाएगा नेक्स्ट है एक विशिस्ट समाज के सदस्यों के जीवन अभिकल्प के रूप में संस्कृति को किसने परिभाशित किया इन्पोर्टिन कोशन है एक विशिस्ट समाज के सदस्यों के जीवन अभिकल्प के रूप में संस्कृति को परिभाशित करने वाले क्लुखोन है यहाँ पर आपका जो थर्ड कोशन है उसका राइट आंसो ऑप्शन ए हो जाएगा नेक्स्ट है किसी विशिस्ट अविश्कार एवं उस अविश्कार के लिए अपेक्षित विशिस्ट व्यवस्थापन के मधिवर्तिय समय अंतराल को स्टूर्ट चेज ने क्या नाम दिया है किसी विशिस्ट अविश्कार और उस अविश्कार के लिए जो अपेक्षित वि कोई नहीं तो यहां पर टैंडम विलंबना हो जाएगा ओप्शन सी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा फोर्थ का नेक्स्ट है कौन ग्रामीर समुदाय की यहां पर विशेष्टा नहीं है तो ज्वाइन फैमली संयुक्त परिवार आपचारिक नियंत्रण जाती प्रथा य की ग्रामीर समुदाय के अंतरगत संस्थाओं और ऐसे व्यक्तियों का संकलन होता है जो छोटे से केंदर के चारों और संगटित होते हैं तथा समान प्राकर्तिक हितों में वे भाग लेते हैं तो कमिनिटी की इस तरीके से परिभाशा किस ने दी है मेरिल एल्डरिज ने द अब्धाना है वह किस ने दी हुई है तो आप सभी जानते हैं यह आपके एक्जैम में काफी पर पूछा गया है रोबर्ट रेट फील्ड है यहां पर सैवन्त का राइट आंसर ऑप्शन भी हो जाएगा नेक्स्ट कुश्चन है ग्राम नगरी करण की जो अब्धाना है वह किस ने दी है ग्राम नगरी करण की अब्धाना तो जे गौल्पिन हो जाएगा यहां पर क्या हो जाएगा जे गौल्पिन हो जाएगा राइट आंसर एट का ऑप्शन भी हो जाएगा next है किसने समाज को लोग तथा नगरी दो विस्तरित भागों में विभक्त किया है समाज को लोग तथा नगरी दो विस्तरित भागों में विभक्त करने वाले कौन है Robert Redfield है right answer यहाँ पर 9th का option C हो जाएगा next है भारतिय गावों में आत्म निर्भरता एक मित है ठीक है आत्म निर्भरता को भारति गावों में एक मित किसने बताया है तो यहाँ पर जो options देख लीजे चॉल्स, मैटकॉफ है, औसकर लेविस है, लुईस वर्थ है या फिर शिनिवास है तो यहाँ पर right answer शिनिवास option D हो जाएगा नेक्स्ट है, निमने में से कौन सा यहाँ पर सही नहीं है concepts दिये गया है, तो मानव पारस्तति की का Robert E. Park, नगरवाद जीवन के एक धंग के रूप में लुईस वर्थ, गरीबी की संस्कृती लेंटन या फिर लोग नगरिय निरंतरता Robert Redfield का तो यहाँ पर सही नहीं, यानि की गलत बताना है तो गरीबी की संस्कृती ये लेंटन का नहीं है आप लोग कमेंट करके बताएगा कि जो गरीबी की संस्कृती की अफधाना है वो किस ने दी है, ठीक है, यहाँ पर right answer क्या है option C है, next है, अभिजन का संचार ये जो सिद्धान थे, वो किस ने दिया है ठीक है, अभिजन का जो संचार का सिद्धान थे, वो किस ने दिया है तो वो पैरटो का है, अभधाना, यहाँ पर right answer option B हो जाएगा next है, माक्स के अनुसाद, जब उत्पादन प्रणाली बदलती है तो समाज की, किस चीज में समाज में परिवर्तन देखने को मिलता है अधो सरशना में, अधी सरशना में देखने को मिलता है या फिर संस्थाओं में देखने को मिलता है या फिर इनमें से किसी में भी नहीं तो यहाँ पर क्या होगा जो अधी सरशना है उनमें परिवर्तन आता है जब माक्स कहते हैं कि जब उत्पादन प्रणाली में बदलाव आता है या उत्पादन प्रणाली बदलती है तो समाज की जो अधी सरशना है उसमें भी बदलाव देखने को मिलता है यहाँ पर 13 का परीवर्थन आता है तो समाज में परीवर्थन आता है चुनोती और समाज में परिवर्थन की बात किये किसने टॉइन बी घिया थी जाति उत्तम्ताली का पर हो जाएन वाले यहाँ wev एन गिलिन ने प्रतिसपर्धा के कितने प्रकार की बात की है ठीक है और वो कौन से है ठीक है यहाँ पर होगा कौन से है ठीक है गलत हो गया है तो गिलिन एन गिलिन ने प्रतिसपर्धा के कितने प्रकार का उल्ले किया है ठीक है तो मिलनी आंसर में बताना है कौन कौन सी वो ह वैतिक प्रतिसपर्धा, अवैतिक प्रतिसपर्धा, option C, A और B दोनों ही या option D इनमें से कोई नहीं तो यहाँ पर वैतिक और अवैतिक प्रतिसपर्धा दोनों ही हो जाएगा यहाँ पर right answer option C हो जाएगा इंपोर्टेंट है देखे जेगा नेक्स्ट है ऐसा कोई प्रमार नहीं है कि ग्रामिड व्यक्ति अधिक मुर्ख या नगर निवासी अधिक आडमबर पूर्ण होता है गाउं और नगर दोनों ही समाज है कोई भी एक दूसरे से नाधिक प्राकर्तिक है और ना ही क्या है वो क्रतिम है ऐसा कहना किसका है most important है ठीक है तो यहाँ पर 17th question की बात की जाए तो यह कहना किसका है मेकेवर एंड पेच का है और ना ही अधिक क्रतिम है तो ऐसी बात किसने की है मेकेवर एंड पेच ने की है यहाँ पर आईड आन सो option भी हो जाएगा next day ग्रामीर समुदाय एक घड़े में शांत जल के समान है और नगरीय समुदाय केतली में उबलते पानी के समान स्थायत्व एक का विशेश लक्षण है स्थायत्व मतलब ग्रामीर समुदाय का लक्षण है और गतिशीलता को नगर समुदाय का लक्षण बताया है किसने सोरोकिन एंजिमर्मैन ने मैकेवे एंपेज ने किंग्सले डेविस ने या फिर सी दुबे ने तो यहाँ पर आपका जो 18th question उसका right answer सोरोकिन एंजिमर्मैन यानि कि option A हो जाएगा यहाँ पर right next day किसने समाजिक नियंत्रण के प्रमुक साधन कौन कौन से साधन यानि कि धर्म प्रथा सरकार और नियतिकता बताए हैं जिनके द्वारा समाज अपने सदस्यों पर अंकुष एवं नियंत्रण रखता है तो धर्म प्रथा सरकार और नियतिकता के द्वारा समाज के जो सदस् प्रण की बात कौन करता है, यहाँ पर 19 का राइट आंसर क्या हो जाएगा, आपका स्पेंसर हो जाएगा, यानि कि ऑप्शन C यहाँ पर राइट हो जाएगा, नेक्स्ट है पारस परिक्ता हैं, जागरुपता को सम्हू के आवश्यक तत्व की रूप में किसने बात की है, कि स उसे एक अद्वित्य संस्था बना देता है, वया है कि यहाँ भारती समाज को अखंड बनाती है, और प्रतिद्वन्दिय को एक समुदाय में जोडती है, तो इस तरीके से बात किसने की है, हट्टर ने की है, यहाँ पर राइट आंसर ओप्शन A हो जाएगा, नेक्स्ट है यह मानना है, राइट आंसर ओप्शन D है, नेक्स्ट है किसने कहा है कि मानव द्वारा वस्तुओं के उपर नियंतरन के संदर में समपत्ती की कलपना की बात करने वाले कौन है, यहाँ पर राइट आंसर ओप्शन B है, नेक्स्ट है किसने कहा है कि समाजिक परिवर्तन से हम समाज की सरशना और कार्यों में घटित होते यानि कि जो समाजिक सरशना या संगटन में जो समाजिक संगटन या सरशना है ठीक है उनके कार्यों में जो चेंजिस देखने को मिलते हैं उसको समाजिक परिवर्तन बताये रहे वाले कौन है किंग्सले डेवेस हैं यहाँ पर समाजिक परिवर्तन की निमनानुसार, किसने परिभाशा दी है, कि समाजिक परिवर्तन की परिभाशा, लोगों के कारे करने की विधियों तथा विचारों में होने वाले परिवर्तन की रूप में किये जा सकती है समाजिक परिवर्तन की जो definition है वो क्या है कि लोगों के कारे करने की विधियों तथा विचारों में जो होने वाला परिवर्तन है वह समाजिक परिवर्तन है और ऐसा मानना किसका है तो यहाँ पर Right Answer Johnson होगा, Option B हो जाएगा Next बाइट सोरुकिन का नाम जुड़ा है समाजिक परिवर्टन के ना रेखे हो ना चक्रिय सिध्धानतों से समाजिक परिवर्टन के रेखे और चक्रिय दुनों ही सिध्धानतों से समाजिक परिवर्तन के चक्रिय सिध्धान से उनका नाम जुडाए या फिर समाजिक परिवर्तन के रेखे सिध्धान से तो समाजिक परिवर्वर्तन का चक्रिय से धातुनों ने दिया था सोरो के नहीयर और किया था सोरी ना है यहां पर राइटा आजके हो जाएगा option C हो जाएगा next है किसके अनुसार जनसंक्या व्रधी धर मदुमख्यों की किरियाओं जैसी है जनसंख्या व्रदिदर मदु मख्यों की किरियाओं जैसी है अथार्त जनसंख्या बढ़ती है और घड़ती है चड़ती है गिरती है और तेजी से धीमी गती से बढ़ती है तेजी से या फिर धीमी गती से बढ़ती है कुल मिलाकर देखे तो यह हमेशा क्या करती है बढ़ती तो इस तरीके से बात किस ने की है, रेमेंट पर्ल ने की है, right answer option C है यहाँ पर, next है समाजिक गतिशीलता वा जनसंख्या व्रद्धी में विप्रीत संबंद है, जो समाज जितना अधिक गतिशील होता है, वहाँ जन्मदर उतनी ही कम होती है, समाजिक गतिशीलता वा जनसंख व्रद्धी में विप्रीत संबंद बताया है, और यह कहते हैं कि जो समाज इतना अधिक गतिशील होगा, वहाँ की जन्मदर उतनी ही क्या होगी, कम होगी, तो इस तरीके से बात किस ने की है, दुरखीम ने की है, यहाँ पर right answer option C हो जाएगा, तो friends, I hope यह आपको वीडियो पसंद आई होगी आज की, अगर पसंद आई है तो please like करिएगा, comment करके जरूर बताईएगा, चैनल पर आप नए है, और आपने अगर चैनल को subscribe नहीं किया है, तो please चैनल को भी जरूर subscribe कर लेजेगा, और इस वीडियो को जितना हो सके, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साज share भी जरूर करिएगा, thank you